Hi student, welcome to RCI Edu Hub online classes. Excretory system of human, मानव का उत्सर्जन तंत्र। मानव उत्सर्जी तंत्र जो होता है इसमें मुख्य उत्सर्जी अंग किडनी होता है, वृक्क, और सहायक उत्सर्जी अंग के अंदर मूत्रवाहिनी, यूरेटर्स, मूत्राशय, यूरिनरी ब्लेडर और थर्ड मूत्रमार्ग, यूरेथ्रा। दो इसमें अंग पाए जाते हैं, एक होता है मुख्य उत्सर्जी अंग और दूसरा होता है सहायक उत्सर्जी अंग, जिसमें सबसे फर्स्ट जो है मुख्य उत्सर्जी अंग वृक्क। वृक्क की संरचना, वृक्क जो होता है वो मानव के अंदर एक जोड़ी वृक्क पाए जाते हैं। इनका निर्माण, वृक्क जो होते हैं इनका उद्भव या निर्माण जो होता है वो भ्रूणीय मेसोडर्म से होता है। वृक्क जो पाए जाते हैं वो मेरुदंड या कशेरुक दंड जो होती है, कशेरुक दंड के दोनों ओर बायां वृक्क दाएं वृक्क से बड़ा, क्योंकि बाईं साइड में इसके पास में लीवर, यकृत ये उपस्थित होता है। इस वजह से ये वाला पार्ट जो है वो बड़ा पाया जाता है। इसकी लंबाई 11 से 12 सेंटीमीटर, चौड़ाई 5 से 6 सेंटीमीटर, मोटाई 2.5 से 3 सेंटीमीटर और भार जो होता है 120 से 170 ग्राम इसका भार होता है। रंग लाल। वृक्क जो होता है उसका बाहरी भाग जो है, बाहरी जो सतह है वो उत्तल होती है और आंतरिक सतह अवतल। आंतरिक सतह अवतल जो होती है इसके ऊपर एक गड्ढा पाया जाता है जिसको हाइलम बोलते हैं, जिसको हाइलम या फिर वृक्क श्रोणी, वृक्क श्रोणी कहा जाता है। यहाँ देखें वृक्क जो है वो कशेरुक दंड जो होती है उसके दोनों ओर पाए जाते हैं। बायां वृक्क जो है वो थोड़ा सा ऊपर की ओर बड़ा होता है क्योंकि इसके साइड में लीवर होती है। आंतरिक सतह, इनकी जो आंतरिक सतह होती है वो उसके ऊपर गड्ढा होता है जिसे हाइलम या फिर वृक्क श्रोणी कहते हैं। वृक्क श्रोणी जो पाई जाती है उस वृक्क श्रोणी में से कुछ संरचनाएं जो होती हैं वो वृक्क से बाहर निकलती हैं और कुछ संरचनाएं इसके अंदर प्रवेश करती हैं, जिनमें से मुख्य रूप से हाइलम से वृक्क धमनी और तंत्रिका, ये दोनों हाइलम से प्रवेश करती हैं वृक्क में। इसके अतिरिक्त वृक्क शिरा, लसिका वाहिनी और मूत्र वाहिनी, ये तीनों इससे बाहर निकलती है।
बाहर जाती है। हम देखेंगे डायग्राम के अंदर सबसे पहले इसमें मुख्य जो अंग होते हैं वो वृक्क होते हैं, जो कि एक जोड़ी उपस्थित है और कशेरुक दंड जो होती है उसके दोनों ओर उपस्थित रहती है। अब इनके अंदर जैसे आंतरिक भाग की बात करें तो ये अवतल सतह होती है, अवतल सतह, और यहाँ पर उपस्थित जो गड्ढा है वो हाइलम कहलाता है, जिसमें यहाँ से जो धमनी पाई जाती है वृक्क धमनी, वो इसके अंदर प्रवेश करती है, साथ ही तंत्रिकाएं प्रवेश करती हैं कशेरुक दंड से। लेकिन इसमें से बाहर की ओर बाहर निकलने वाली सबसे पहले यहाँ से मूत्रवाहिनी बाहर निकलती है, वृक्क शिरा जाकर महाशिरा में मिलती है और लसिका वाहिनी इससे बाहर निकलती है। तो हाइलम जो होता है ये मुख्य पार्ट है इसका, जिसमें से कुछ नलिकाएं बाहर और कुछ इसमें प्रवेश करती हैं। अधिवृक्क ग्रंथि इसके ऊपर पाई जाती है, अधिवृक्क या फिर एड्रिनल जो ग्रंथि होती है यह वृक्क के ऊपर, वृक्क के ऊपर टोपीनुमा संरचना के रूप में एक स्थित होती है। यहाँ पर इधर ये टोपीनुमा जो संरचना है वृक्क के ऊपर, ये अधिवृक्क ग्रंथि या फिर एड्रिनल ग्रंथि इसके ऊपर उपस्थित रहती है। तो यहाँ से फर्स्ट वो पार्ट है वो कंप्लीट। सेकंड पार्ट यहाँ से स्टार्ट होता है, यानी कि इससे बाहर हाइलम से निकलने वाली जो संरचना है, जिससे यूरिन जो होता है वो वृक्क से आगे की ओर मूत्राशय की ओर गमन करता है। सेकंड पॉइंट यहाँ से यूरेटर, सेकंड मूत्रवाहिनी, यूरेटर। मूत्रवाहिनी जो होती है एक पेशीय संरचना होती है, पेशीय संरचना संकरी लंबी नलिका के रूप में पेशीय संरचना जो पाई जाती है, इसके अंदर यूरिन जो होता है या फिर मूत्र जो होता है वो क्रमाकुंचन गति के द्वारा, क्रमाकुंचन गति के द्वारा आगे की ओर गति करता है। जैसे इसके अंदर ये मूत्रवाहिनी है जिसमें वृक्क से इसमें यूरिन आता है और इस नलिका के अंदर, मूत्रवाहिनी के अंदर क्रमाकुंचन गति के कारण ये आगे की ओर बढ़ता है या फिर इसमें गति करता है। मूत्रवाहिनी का प्रारंभिक जो भाग होता है, प्रारंभिक जो सिरा होता है वो फूला हुआ होता है, कीपनुमा, जिसको पेल्विस कहते हैं, पेल्विस या फिर वृक्क श्रोणी ये कहा जाता है। यहाँ देखेंगे, यहाँ पर आकर तो ये वाला जो पार्ट होगा ये पेल्विस, देखिए इसके अंदर अपन ने दर्शा रखा है। मूत्रवाहिनी जो होती है वो इसमें से यहाँ पर ये हाइलम है जहाँ से ये निकलती है, और ये वाला जो पार्ट है जो कि फूला हुआ भाग है इसका, वो पेल्विस या वृक्क श्रोणी कहलाता है। मूत्रवाहिनी जो होती है या यूरेटर जो होता है वो पेल्विस से प्रारंभ होकर, पेल्विस से प्रारंभ होकर और यूरिनरी ब्लेडर यानी कि पेल्विस से लेकर और मूत्राशय तक ये फैली रहती है। इसके बाद में पॉइंट आता है मूत्राशय या फिर urinary bladder. Third point urinary bladder, मूत्राशय। ये मूत्राशय जो है शंकुनुमा होता है या फिर कीपाकार इसका आकार है, जो कि ऊपर से चौड़ा और नीचे से संकरा होता है। इसके अंदर यूरिन जो होता है या फिर मूत्र जो है वो अस्थायी समय के लिए संग्रहित रहता है। संग्रहण की जो क्षमता पाई जाती है वो 700 से 800 ml इतना यूरिन इसके अंदर एकत्रित रह सकता है। मूत्राशय का जो स्तर पाया जाता है, बाह्य स्तर, उसके तीन भाग होते हैं। सबसे बाह्य स्तर, मध्य स्तर और आंतरिक स्तर। बाह्य स्तर हिस्टोलॉजी के अंदर इसके हमने पहले भी पढ़ा है, डाइजेशन सिस्टम में भी बाह्य जो परत होती है, बाह्य जो स्तर है वो पेरिटोनियम सिरोसा स्तर होता है। सेकंड मध्य स्तर, ये इसका अरेखित पेशियों से बना होता है, इसलिए अरेखित पेशीय स्तर होता है। आंतरिक स्तर श्लेष्मिका स्तर रहता है। तो इस प्रकार से यहाँ से ये यूरिनरी ब्लेडर जो कि ऊपर से चौड़ा है और नीचे से संकरा होता है, इसके अंदर अस्थायी रूप से मूत्र जो यूरिन जो होता है वो संग्रहित होता है। उसकी मात्रा 700 से 800 ml होती है। और इसका बाह्य जो आवरण है वो तीन स्तरों से मिलकर बना होता है, पेरिटोनियम सिरोसा स्तर, अरेखित पेशी स्तर और श्लेष्मिका स्तर। नेक्स्ट पॉइंट इसका मूत्राशय के बाद मूत्रमार्ग, यूरेथ्रा। यहाँ से मूत्राशय से निकलने वाला जो ये नलिका रूपी जो संरचना होती है, इस नलिका रूपी संरचना को मूत्रमार्ग बोलते हैं। यहाँ लिख सकते हैं मूत्राशय से बाहर निकलने वाली नलिका रूपी संरचना जिससे मूत्र का या यूरिन का उत्सर्जन किया जाता है वो मूत्रमार्ग कहलाता है। मूत्रमार्ग की जो लंबाई होती है नर के अंदर, इसकी लंबाई 15 से 20 सेंटीमीटर और मादा के अंदर इसकी लंबाई 4 सेंटीमीटर होती है। नर में मूत्र मार्ग जो होता है ये एनस के आगे या गुदा के आगे स्थित रहता है। और ये मूत्र मार्ग जो होता है, यूरेथ्रा जो होता है, इसमें दो पार्ट होते हैं नर में, संयुक्त रूप से कार्य करता है ये, संयुक्त रूप से, एक तो मूत्रमार्ग के रूप में और सेकंड वीर्य सेचन, दोनों का कार्य करता है। जबकि मादा के अंदर इसकी लंबाई 4 सेंटीमीटर और इसकी उपस्थिति जो होती है योनि या फिर जनन छिद्र के ऊपर ठीक रहता है और इसके द्वारा केवल मूत्र का उत्सर्जन किया जाता है। यूरेथ्रा या फिर मूत्र मार्ग जो होता है इसको 3 भागों में बांटा गया है। प्रोस्टेट भाग या फिर यूरिथ्रल झिल्ली नुमा भाग, थर्ड सिसनी भाग। यूरिथ्रल जो भाग होता है या प्रोस्टेट जो भाग होता है, ये इसकी जो लंबाई होती है वो 2 से 5 सेंटीमीटर। प्रोस्टेट ग्रंथि, प्रोस्टेट जो ग्रंथि पाई जाती है उस ग्रंथि में से होकर ये गुजरता है। तो मूत्रमार्ग या फिर यूरेथ्रा का वह भाग जो प्रोस्टेट ग्रंथि से होकर गुजरता है उसको बोलते हैं प्रोस्टेट भाग या फिर यूरिथ्रल भाग, जिसकी लंबाई 2 से 5 सेंटीमीटर होती है। इस प्रोस्टेट भाग में ही या यूरिथ्रल जो भाग होता है इसी के अंदर दोनों जो शुक्रवाहिनी होती हैं, शुक्रवाहिनी वो मूत्रमार्ग यानी कि प्रोस्टेट भाग के अंदर आकर मिलती है। सेकंड झिल्लीनुमा भाग, झिल्लीनुमा जो भाग होता है वो प्रोस्टेट भाग से और सिसनी भाग के बीच में पाया जाता है। लास्ट पार्ट इसका सिसनी भाग, जिसकी लंबाई 15 सेंटीमीटर, लगभग 15 सेंटीमीटर होती है, जो कि मानव के कार्पस एंजियोसम से आगे निकलकर जो शिशन मुंड जो पाया जाता है से बाहर एक छिद्र के रूप में बाहर खुलता है। यानी कि शिश्नी भाग की लंबाई 15 सेंटीमीटर होती है, जो कार्पस एंजियोसम से निकलकर शिशन मुंड से बाहर छिद्र के रूप में खुलता है, जिसे मूत्रमार्ग कहते हैं। तो इस प्रकार से मानव उत्सर्जन तंत्र के अंदर जो इसके अंग हैं उनके बारे में यहाँ अपन ने अध्ययन किया है। ये इसका डायग्राम है जिसमें सबसे पहले वृक्क की हाइलम से मूत्रवाहिनी बाहर निकलती है, जो कि एक पेशीय संरचना होती है, जो आगे चलकर मूत्राशय के अंदर खुलती है, जिसके अंदर यूरिन का या फिर मूत्र का अस्थायी रूप से संग्रहण होता है और कुछ समय बाद मूत्र मार्ग से यह बाहर जाता है। मूत्र मार्ग से बाहर आने की जो स्थिति होती है, मूत्र मार्ग के अंदर यहाँ पर एक अवरोधिनी पाई जाती है। अवरोधिनी ये नियंत्रण करती है मूत्र के उत्सर्जन का, जिसमें अवरोधिनी यहाँ पर पेशियों से बनी होती है और इन पेशियों में जब शिथिलन की अवस्था आती है, शिथिलन के समय यह जो मार्ग होता है ये खुल जाता है और इससे आसानी से मूत्र जो होता है उसको बाहर उत्सर्जित किया जाता है। इस प्रकार से मानव उत्सर्जन तंत्र का जो संरचना है वो यहाँ कंप्लीट होती है। धन्यवाद।